ब्रेड और ब्रेड से बनने वाले स्नैक्स सभी को बहुत पसंद आते हैं। आज मधुलिका Food Connection में आप सबके लिए ओट्स, फाइबर और प्रोटीन से भरी हुई ये healthy bread रेसिपी लेकर आई है, जिसे हम बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। मैंने पूरी डिटेल रेसिपी दी है ताकि आप भी इस तरह से हेल्दी फूड खाकर हेल्दी रहें।
नमस्ते फ्रेंड्स, मैं मधुलिका Food Connection में आप सबके लिए बहुत ही healthy bread की रेसिपी लेकर आई हूँ। दिन की शुरुआत यदि हेल्दी चीज़ों से हो तो क्या कहना। आज हम घर पर बनाएंगे ओट्स से बनी हुई ब्रेड। इसके लिए हम लेंगे यहाँ पर ये दिसानो के हाई फाइबर ओट्स, जो कि होल ग्रेन से बने हुए हैं, बहुत ही हेल्दी है। और साथ ही में यूज़ करेंगे हम ये दिसानो का हनी, जो कि बहुत ही हेल्दी है। शुगर की जगह हम हनी का यूज़ करेंगे और इसे आप मल्टीपर्पज़ तरीके से as a sugar free use कर सकते हैं।
सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिए ओट्स का पाउडर यानी ओट्स का आटा। इसके लिए 250 ग्राम के करीब ओट्स लें। मैंने यहाँ पे दिसानो के हाई फाइबर प्रोटीन से भरे हुए होल ग्रेन ओट्स लिए हैं, जो कि बहुत ही हेल्दी हैं। इसे मिक्सर जार में डाला, साथ ही मैंने दो टेबलस्पून फ्लैक्सीड भी डाल दी, इससे और भी ये हेल्दी बन जाएगी। अब हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और इसे मैंने वेइंग स्केल पर रख दिया है। हमें यहाँ पे 250 ग्राम के करीब ओट्स चाहिए। तो इस तरह से पिसे हुए जो ओट्स हैं उन्हें हम इस तरह मिक्सर में डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से ये ओट्स का आटा यहाँ पे ले लिया। ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही हेल्दी रहता है। इसे बनाकर आप स्टोर कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे डालेंगे करीब 300 हंड्रेड एम एल ल्यूकवार्म वाटर। हल्का गर्म पानी से ओट्स काफ़ी अच्छे से भीग जाएगा और हमारी ब्रेड काफ़ी मॉइस्ट बनेगी। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट आपको पानी की क्वांटिटी बता रही हूँ, ये आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरह से ओट्स अच्छे से बस यहाँ पर भीग जाने चाहिए। और फ्लैक्सीड यदि आप अलसी नहीं डालना चाहते तो उससे आप स्किप भी कर सकते हैं, पर इसका बहुत ही अच्छा नटी टेस्ट आता है और एग रिप्लेसर में का ये बहुत अच्छा यहाँ पर काम भी करेगा, तो आप फ्लैक्सीड ज़रूर डालें। अब हम यहाँ पर इसे ढक कर करीब 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि ओट्स अच्छे से भीग जाएं। 10 से 15 मिनट के बाद देखिए काफ़ी अच्छे से ये स्टिकी एक पेस्ट सा बन गया है। अब हम इसी सेम बर्तन को यहाँ पर वेइंग स्केल पर रखेंगे और इसमें करीब 250 ग्राम हम यहाँ पर गेहूं का आटा लेंगे। ये गेहूं का आटा भी मेरा घर का ही बना हुआ है। तो इस तरह से हम यहाँ पर 500 ग्राम टोटल यहाँ पर वेट लेंगे फ्लावर का। तो आप अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको ओट्स ज़्यादा चाहिए तो ओट्स डाल सकते हैं और आपको यदि आटा ज़्यादा चाहिए तो आप आटा भी यहाँ पर इस तरह से मिक्स कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से दोनों गेहूं के आटे को और साथ में ओट्स को मैंने मेजर कर लिया है। अब हम यहाँ टू टी स्पून नमक डाल देंगे और साथ ही हम डालेंगे इसमें 2.5 teaspoon instant active dry yeast. आप यहाँ पर यीस्ट को पहले ल्यूकवार्म पानी में गर्म करके भी डाल सकते हैं, लेकिन ये इंस्टेंट एक्टिव ड्राई यीस्ट है तो इसलिए मैं हमेशा इस तरह से इसे डायरेक्ट ही डालती हूँ। वन फोर्थ कप यहाँ मिल्क पाउडर लेंगे। मिल्क पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर दूध का भी यूज़ कर सकते हैं और साथ ही आप दोनों को स्किप भी कर सकते हैं। अब दो टेबलस्पून हम यहाँ पे हनी डाल देंगे। यहाँ पर वैसे तो शुगर डाली जाती है, पर इसे हेल्दी बनाने के लिए हम यहाँ पर दिसानो का हनी यूज़ कर रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छा ऑप्शन है शुगर रिप्लेसमेंट के लिए। अब हम इन्हें हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमें यहाँ पर इसका एक स्टिकी सा आटा लगा लेना है। ज़रूरत के अकॉर्डिंग हम इसमें धीरे धीरे पानी डालेंगे। पानी हो सके तो ल्यूकवार्म ही डालें, यानी हल्का गर्म, तो इससे जो यीस्ट है अच्छे से एक्टिव होता है और हमारी ब्रेड काफ़ी अच्छी बनकर आती है। तो इस तरह से धीरे धीरे आटा पानी डालें और इसका एक soft आटा लगा लें। ये थोड़ा सा मैसी होता है, थोड़ा सा ये यदि आपके पास में स्टैंड मिक्सर है तो आप उसमें भी इस आटे को इस तरह से बिना हाथ लगाए आराम से और अच्छे से बना सकते हैं। तो देखिए कितना स्टिकी है। इसी तरह का हमें यहाँ पे आटा चाहिए और हमने यहाँ पर ये फ्लैक्सीड डाला है, उससे भी थोड़ा सा स्टिकीनेस इसके अंदर आती है क्योंकि वो एग रिप्लेसर की तरह ही काम करता है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर ये आटा लगा लिया है और इस तरह से आटा लगाने के बाद में हम इसे एक शीट या प्लेटफॉर्म पर ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो उससे पहले आप तेल या घी, बटर जो भी आप डालना चाहते हैं उससे ग्रीस कर लीजिए और इसे हम यहाँ पर करीब 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से नीट करेंगे। यहाँ पे ये नीट करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। इसे हमें पुल और स्ट्रेच करते हुए इस तरह से नीट करना है कि इस काफ़ी स्मूथ हो जाए। अभी आप देख रहे हैं हमारा आटा काफ़ी बिखरा हुआ सा और थोड़ा सा रफ रफ सा लग रहा है। हमें इसे एकदम स्मूथ बना लेना है, तब तक हमें इसे नीट करना है। तो नीट करने वाला जो गूंधने वाला है, आटा तैयार करने वाला स्टेप है, इसे बहुत जितना अच्छे से करेंगे उतनी अच्छी हमारी ब्रेड बनकर आती है। ब्रेड बनाने के लिए दो इंपॉर्टेंट बहुत अच्छे है स्टेप्स हमारे। एक तो यीस्ट बहुत अच्छी क्वालिटी का लें, साथ ही में डो हमारा स्टिकी हो और थर्ड हमारा इस तरह से ये हमारा काफ़ी स्टिकी और स्मूथ आटा हमारा तैयार होना चाहिए। तो इस तरह से मैंने ओट्स और ये गेहूँ के आटे को तैयार करके रख लिया है। अब हम एक बर्तन लेंगे, उसको हम तेल से वापस से ग्रीस करेंगे और तेल से ग्रीस करने के बाद में हम यहाँ पर आटे को भी अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे। तो इस तरह से आटे को भी तेल से ग्रीस करना बहुत ज़रूरी, ताकि जब हम इसे फर्मेंटेशन के लिए रखें यानी प्रूफिंग के लिए रखें तो ये इसके ऊपर क्रस्ट ना आने पाए, नहीं तो हमारी जो ब्रेड है वो फूल कर नहीं आएगी। अब हम इस तरह से स्टिक और चिकने आटे को हम एक क्लिंग फिल्म या किसी भी या प्लेट से ढक कर करीब 40 से 50 मिनट के लिए साइड में इसे डबल होने तक रख दीजिए। ये, ये वेदर पर डिपेंड करता है, कभी-कभी एक घंटा भी लग जाता है। तो आप देख लेंगे जब ये डबल हो जाएगा तो हमारा आटा अच्छे से प्रूव हो चुका है। मिनिमम 40 मिनट्स तो रखना ही है। तो देखिए कितना अच्छे से आटा फूल चुका है, बहुत ही बढ़िया हमारा ये डो लग गया है। अब हम इसे एक पंच देंगे और इसकी एयर निकाल देंगे और इस तैयार आटे को हम वापस से इस शीट पर ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि हम इसे लोफ का शेप दे सकें। तो इस तरह से हमारा आटा लग चुका है, फर्स्ट प्रूविंग हो चुकी है और ये आटा आप देखिए कितना स्टिकी है, बर्तन के ऊपर तेल लगाने के बावजूद भी स्टिक हो रहा है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे आटा तैयार करने के बाद में इसे हम छोटा सा एक रेक्टेंगुलर सा शेप दे देंगे। तो ये जो शेप है ये हमें यहाँ पर टिन के साइज़ के अकॉर्डिंग देना है, जो जिस टिन में आप यहाँ पर केक ब्रेड को शेप देना चाहते हैं, ब्रेड बनाना चाहते हैं। तो मेरे पास में जो ये टिन है ये नाइन इंटू फाइव इंचेस का है। तो इस तरह से आप जब भी ब्रेड बनाएं टिन साइज़ और जो हमने आटा लिया है उसका मेज़रमेंट का ज़रूर ध्यान रखें। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर इसे बना लिया है। अब हम इसे एक लॉक का शेप दे देंगे। तो आप देखिए यहाँ पे हमने ओट्स और गेहूं के आटे का यूज़ किया है यहाँ पे, और हमने कोई चीज़ नहीं मिलाई है, इसीलिए ये आटा इस तरह से है क्योंकि इसके अंदर ग्लूटन नहीं है। तो हमें आज यहाँ पर फाइबर और ग्लूटन से gluten free bread बना रहे हैं जो कि बहुत ही हेल्दी है। तो इस तरह से एक स्मूथ लॉक बना लीजिए, कोशिश कीजिए थोड़ा तेल का हाथ भी ले सकते हैं। जितने कम इस पर क्रैक्स आएंगे उतनी अच्छी ब्रेड हमारी बेक होगी। तो इसलिए हमें इसे एकदम चिकना कर लेना है। तो हमारा एकदम चिकना लॉक बन चुका है। अब हम इसे तैयार टिन में डाल देंगे। टिन को भी मैंने पहले से ही तेल से अच्छे से ग्रीस कर दिया है ताकि डीमोल्डिंग में आसानी रहे। इसके नीचे कोई भी पार्चमेंट पेपर या कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, इससे साइड्स में काफ़ी अच्छा कलर आता है। तो इस तरह से हम इसे इसमें अच्छे से भर देंगे और इसे हल्का सा इसे स्प्रेड करेंगे ताकि हमारा जो लोफ है वो एकदम परफेक्ट रेक्टेंगुलर शेप में आए, जैसे कि मार्केट में स्लाइसेस आती है सेम उसी तरह की हमारी इसकी स्लाइसेस कट कर आएंगी। तो अब हम इसे ढक कर करीब 20 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये वापस से प्रूव हो जाए। तो ये सेकंड प्रूविंग भी बहुत ज़रूरी है और इस तरह से कवर करके आप रख दीजिए। अब आप देखिए कितने अच्छे से ये फूल गई है, काफ़ी अच्छा से ये हमारा ब्रेड बनेगा। और देखिए अब हम यहाँ पर इसके ऊपर कर रहे हैं ये एक चम्मच हनी और एक चम्मच दूध से लेकर इसे वॉश कर रहे हैं। इससे बहुत ही अच्छा ब्राउन इफेक्ट आता है ब्रेड के ऊपर। जनरली यहाँ पर एग वॉश लगाया जाता है क्योंकि हम यहाँ पे एगलेस और हेल्दी केक बना रहे हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे हनी और साथ ही में मैंने मिल्क का यूज़ किया है। इससे अच्छे से इसका कलर आएगा, ब्राउनिंग बहुत अच्छी आती है। तो इस तरह से अच्छे से यहाँ पर इसे लगा दीजिए, बहुत जेंटली लगाइए क्योंकि हमारी ब्रेड का डो काफ़ी soft है, ये डैमेज नहीं होना चाहिए। अब हम यहाँ पर थोड़े से सफ़ेद तिल डाल देंगे और साथ ही हम डालेंगे काले तिल। इससे ब्रेड खूबसूरत हो जाएगी, साथ में हल्का सा इसका नटी टेस्ट आता है जो बहुत ही टेस्टी लगता है। और एकदम ऑर्गेनिक और homemade ब्रेड्स में इस तरह से आप इसे डेकोरेट करेंगे तो एकदम अपीलिंग और टेस्टी लगती है और बच्चे बड़े सभी इसे खाना पसंद करेंगे। साथ ही मैंने थोड़े से यहाँ पे अलसी के बीज भी डाल दिए हैं। अब मैं यहाँ पे अवन को गर्म कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे अवन को 200 डिग्री पर दोनों रॉड्स को ऑन किया है और 10 मिनट के लिए हम इसे प्री हीट करेंगे। तो जब भी आप इस तरह से अवन में ब्रेड्स या केक्स बनाएं इसे प्री हीट करने ज़रूर रखें। हमारा अवन प्री हीट होने के बाद में एक बीप देता है। बीप को आप यहाँ पे आने के बाद में इसे ओपन करें और हम इसके सेंटर रैक पर इसे हम बेक होने के लिए रख देंगे। अब बेक होने के लिए 200 पे ही टेम्परेचर सेट रहने दें, दोनों रॉड्स ऑन रहने दें और 30 मिनट्स से 40 मिनट्स के बीच में हम इसे बेक करेंगे। तो ये अवन और के साइज़ और उसकी क्वालिटी पे यानी ब्रांड पर डिपेंड करता है। तो मेरी 35 मिनट्स में अच्छे से बेक हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा इस पर ब्राउन कलर आया है और आप इसे टैप करके देखेंगे तो एक हॉलो साउंड साउंड इसके अंदर आती है। इसका मतलब हमारी जो ब्रेड है वो अच्छे से बन चुकी है। और जब ब्रेड बन जाएगी तभी हमें सेम टाइम इसे इमीडिएटली इसे डीमोल्ड करना है, नहीं तो जो ब्रेड होती है इसके नीचे मॉइस्चर आ जाता है और हमारी ब्रेड सॉगी हो जाएगी। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें, थोड़ा गर्म है लेकिन आपको ये करना ही पड़ेगा और काफ़ी लो टिन जो हमारा है हैवी भी है, तो इसे बहुत ही ध्यान से जेंटली इसे एक वायर रैक पे ही आप इसे ठंडा करें ताकि ऊपर और नीचे दोनों तरफ से हवा लगे और हमारी ब्रेड जल्दी से ठंडी हो जाए। देखिए कितने अच्छे से डीमोल्ड हुई है, बहुत ही बढ़िया इसका शेप आया है, एकदम परफेक्ट लग रहा है ना, एकदम मार्केट से जैसे हम ब्रेड का लोफ लेकर आते हैं वैसे ही। अब आप इसे डिफरेंट डिफरेंट तरह के स्नैक्स और चीज़ें बना सकते हैं। इसे ठंडा होने के लिए हम करीब दो घंटे के लिए रख देंगे। गरम गरम हम इसे बिल्कुल भी कट नहीं करेंगे और इसे ढक कर ही ठंडा करें ताकि ये ड्राई ना हो। और दो घंटे हो चुके हैं और आप देखिए ब्रेड हमारी काफ़ी soft बनी है, जबकि हमने यहाँ पे ओट्स का यूज़ किया है और गेहूं के आटे का यूज़ किया है। गेहूं के आटे और ओट्स की ब्रेड soft थोड़ी कम बनती है, थोड़ी डेंस बनती है, लेकिन हमने बहुत ही अच्छे से इसे बना लिया है। अब आप इस ब्रेड को बनाएं और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.